Hello everyone, we are live now. This is Raj, your English master teacher. Welcome back my YouTube channel. This is Raj. तो स्वागत है मेरे इस नए यूट्यूब चैनल पे English wala Raj. फ्रेंड्स, तो जो लोग नए जुड़े हैं वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर ले। आज का फिर से हमारा एक नया सेट है, ठीक है, जो कि एरर डिटेक्शन का मोस्ट ही प्रोबेबली है फ्रेंड्स, ठीक है, मोस्ट रिपीटेड आपका क्वेश्चन होने वाला है। फिर से नया सेट लेकर आया हूँ मैं आज आपके लिए, ठीक है। तो ये सारे सेट्स जो हैं मैं जो करवा रहा हूँ आप लोग के लिए, वो बहुत ही क्वेश्चन जो है फ्रेंड्स वो बहुत ही रिलेवेंट है, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये बिल्कुल अपडेटेड वर्जन है, ठीक है। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो लोग भाई लोग जो मेरे चैनल पे नए जुड़े हैं वो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करके जाएं और वीडियो को अंत तक देखें। इससे बहुत ही ज़्यादा आपको क्वेश्चन में फ़ायदा मिलेगी और बहुत सारे कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होगा फ्रेंड्स, ठीक है। एरर से डिटेक्शन, तो ये हमारा English wala Raj टेलीग्राम चैनल है, आप लोग इस पर जुड़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको पीडीएफ वगैरह सब कुछ मिल जाएगा और ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, ठीक है। और टेलीग्राम चैनल पेज फॉलो कर सकते हैं आप, क्यूआर कोड को स्कैन करके भी सीधा हमारे इंस्टाग्राम पे ऐड हो सकते हैं मित्र, ठीक है। तो आइए हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं और ये आपका पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, ठीक है। और आपको बताना है फटाफट कि क्या हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। Choose the correct antonym of this words, ठीक है। तो आपके पास चार वर्ड्स, चार ऑप्शन दिए हुए हैं और एक मेन वर्ड दिया हुआ है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आप लोग बताएंगे कि ये जो इसका मीनिंग है एंटोनिम बताना है, ठीक है। और सबसे पहले आप लोग ये भी हमको बता दीजिए कि रिवर्ट का मतलब क्या होता है, R E V E R E D, ठीक है, R E V E R E D, revert का मतलब क्या होता है, रिस्पेक्ट, पायस, डिस्पाइज्ड या फिर ग्लोरीफाई। तो देखिए हम लोग कुछ ऑप्शन की तरफ मूव करते हैं और सबसे पहले जानते हैं कि ये ऑप्शंस के मीनिंग्स क्या होते हैं। तो फ्रेंड्स आपको मैं बता दूं कि रिस्पेक्ट, तो रिस्पेक्ट का मतलब क्या होता है, आदर करना, और पायस का मतलब होता है पवित्र, ठीक है। ग्लोरीफाई का मतलब होता है किसी को पूरे से रेक्टिफाई करना, ग्लोरीफाई करना, ठीक है। और डिस्पाइज्ड का मीनिंग क्या होता है। तो आइए हम लोग और मूव करते हैं और, और डिटेल में जानते हैं फ्रेंड्स कि रिवर्ट का मतलब रिस्पेक्टेड होता है, ठीक है। तो इसका एंटोनिम चाहिए था, तो इसका हो जाएगा डिस्पाइज्ड, ऑप्शन नंबर सी की तरफ हम लोग मूव करेंगे, ठीक है। रिवर गंगा, ठीक है, रिवर का हर कोई सम्मान करता है, ठीक है। तो रिवर्ड मतलब रिस्पेक्टेड, तो रिस्पेक्ट, पायस मतलब आपका पवित्र, होली जिसको हम लोग कहते हैं, और ग्लोरीफाई का मतलब होता है बढ़ाई करना, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी के तरह साथ हम लोग मूव करेंगे, ये आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट सवाल नंबर टू, एंटोनिम बताना है फिर से आपका degrade, degrade, defect, honour, privilege या फिर बिलिटिल। क्या होगा फ्रेंड्स आपको बता देना है। तो सबसे पहले आइए हम लोग और थोड़ा सा डिटेल में इसको जानते हैं होना क्या है। ठीक है, ये देखिए करेक्ट एंटोनिम बताना है। तो सबसे पहले आप लोग बताएंगे कि डिग्रेड का मतलब क्या होता है, डिफीट का मतलब क्या होता है, ऑनर का मतलब क्या होता है और प्रिविलेज का मतलब और बिलिटिल का मतलब क्या होता है। ठीक है, देखिए तो डिग्रेड, डिग्रेड का मतलब होता है फ्रेंड्स अपनाना, अपमान करना। डिग्रेड का मतलब अपमान करना। ठीक है, तो ग्रेड्स, ग्रेड्स जब काम आता है तो रिलेटिव सबके सामने हमारा अप, हमारा अपमान करते हैं कि इसको तो कुछ आता ही नहीं है। ठीक है, तो उस प्रकार से हम बोलते हैं डिग्रेड। ऐसे आपको याद करना है। डिफीट मतलब होता है किसी को डिफीट करना, मतलब धोखा देना। ठीक है, प्रिविलेज मतलब ऑनर मतलब होता है रिस्पेक्ट। तो जब फ्रेंड्स इसका डिग्रेड का मतलब होता है अपमान करना और हमें चाहिए एंटोनिम, तो रिस्पेक्ट ऑनर इसका करेक्ट आंसर है। ऑप्शन नंबर बी के साथ मूव करेंगे हम लोग, क्योंकि ऑनर का मतलब क्या होता है रिस्पेक्ट, और प्रिविलेज का मतलब होता है एडवांटेज। ठीक है, और बी लिटिल का मतलब होता है अपमान करना। तो ये इसका क्या है, बी लिटिल सिनोनिम है। ठीक है, एडवांटेज ये आपका होता है प्रिविलेज, और ऑनर का मतलब होता है रिस्पेक्ट, और डिग्रेड का मतलब होता है अपमान करना। तो ऑप्शन नंबर बी के साथ हम लोग मूव करेंगे। It is correct answer. Now the next question आपके स्क्रीन पर। ठीक है, एस्टाउंड एंटोनिम फिर से आपको बता देना है दोस्तों। एस्टाउंड का मतलब क्या होता है, बिविल्डर्ड, शॉक्ड, अमेज्ड या फिर बोर। आइए हम लोग कुछ डिस्कस करते हैं। तो शॉक्ड का मतलब क्या होता है, चकित होना। अमेज्ड का मतलब भी होता है चकित होना। ठीक है, और बोर का मतलब होता है बिल्कुल बोर होना। तो ये दोनों क्या है, इसका सिनोनिम है। ठीक है, और बी वाइल्डर्ड या फिर बोर और हमारा ऐसा क्या होता है, तो एस्टाउंड का मतलब भी क्या होता है, अमेज्ड, चकित होना। ठीक है, और हमें चाहिए एंटोनिम। तो फ्रेंड्स शॉक्ड हो गया, अमेज्ड हो गया, ये सब क्या है, इसका सिनोनिम है। और बी वाइल्डर्ड का मतलब होता है कंफ्यूज्ड। तो ऑप्शन नंबर हमारा डी सुटेबल है, इसका मतलब होता है टेडियम। ठीक है, बोर मतलब इसका जस्ट अपोजिट टेडियम। क्लियर है। नेक्स्ट एंटोनिम फिर से आपका अपराइट का मतलब बताना है। अपराइट, जेन्युइन, डिसीटफुल, ऑनेस्ट या फिर डिसगार्ड। ठीक है, आइए देखिए, तो अपराइट का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, ऑनेस्ट। अपराइट का मतलब ऑनेस्ट, ईमानदार। अप जो ये बना है हमारा अप मतलब होता है स्टैंड, खड़ा होना, और इसके साथ हम लोग जोड़ दिए हैं राइट को। तो who is always correct in honest that is upright. जो हमेशा who is always correct in honest ऑलवेज करेक्ट, ठीक है, ऑलवेज करेक्ट एंड ऑनेस्ट, तो उसे हम लोग कहते हैं दैट इज़ अपराइट, ठीक। और जेन्युइन का मतलब होता है, जेन्युइन तो आपको पता ही होगा, डिसीटफुल, ठीक है, ईमानदार है कोई तो उसको धोखा देना कह सकते हैं हम लोग, तो इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, डिसीटफुल। ऑनेस्ट, जेन्युइन, डिसगार्ड मतलब डिसगार्ड कर देना, रिजेक्ट कर देना, क्लियर। तो हम लोग बी के साथ मूव करेंगे, ये करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट फाइव नंबर क्वेश्चन, सिनोनिम बताना है आप, ठीक है। तो क्वेश्चन आपको लोग ध्यान से पढ़िए, फैडेड और इसका सिनोनिम बताना है, ठीक है। ब्राइट का मतलब क्या होता है, ब्राइट उजाला, फ्रेश एकदम फ्रेश होना, वाइथर्ड, ठीक है, वाइथर्ड या फिर एलिवेट। क्या हो जाएगा इसका आंसर फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर हम लोग का सी करेक्ट है। वाइथर्ड मतलब मुरझाना, फेडेड मतलब होता है मुरझाना या फिर मुरझा जाना, मुरझा जाना। फेडेड का मतलब क्या होता है, मुरझा जाना। इसका सिनोनिम पूछा है तो सिनोनिम ये इसका करेक्ट है, ऑप्शन नंबर सी के साथ हम लोग मूव करेंगे, ठीक है। ब्राइट मतलब होता है फ्रेश, ब्राइट होना, और एलिवेट का मतलब होता है एक्सकलेट करना, मतलब बढ़ाना। हम लोग बाइक वगैरह में एक्सलेटर लेते हैं ना फ्रेंड्स, तो क्या होता है उससे स्पीड बढ़ती है, तो इसलिए हम लोग का एलिवेट का मतलब क्या होता है, escalate. Now the next question number six, abbot, क्या बोलेंगे इसको, एबट, क्रिटिसिज्म, प्राइस, क्लैमो क्लैमोर या फिर नाइवर। कुछ मीनिंग आपका मैं बता दूं फ्रेंड्स कि एबट का मतलब होता है नाइवर, ठीक है, और इसका हमें चाहिए सिनोनिम, तो जाहिर सा बात है ऑप्शन नंबर डी तो करेक्ट हो जाएगा। नेवर मतलब पड़ोसी और एबट का मतलब भी पड़ोसी, ठीक है। तो जैसे जैसे नेवर एक, जैसे नेवर, जैसे ए का नेवर बी है, वैसे ही यू का नेवर टी है, ठीक है। क्रिटिसिज्म का मतलब होता है सेंसर, प्राइस का मतलब होता है यूलोजी, प्रशंसा करना, ठीक है। और क्लैमर का मतलब होता है नॉइस या फिर टिमुल या फिर टिमुलचुअस, मतलब नॉइस मतलब बहुत ही हल्ला करना, हल्ला गुल्ला शोर मचाना। तो ऑप्शन नंबर डी के साथ हम लोग मूव करेंगे। इस correct answer is option number D. Next seven number question आपके स्क्रीन पर, शैंगफोर्ड, एनेक्सिटी, कंपोजर, ठीक है, टिमुलचुअस या फिर रॉर। रॉर मतलब दहाड़ना, एनेक्सिटी मतलब बहुत ही एक्साइटेड उत्सुक होना, ठीक है। सैंगफोर्ड का मीनिंग पहले क्या होता है फ्रेंड्स, ये देखेंगे आप लोग। सैंगफोर्ड का मतलब होता है शांति, ठीक है। संग मी, संग में, देखो याद कैसे करेंगे, संग में, संग में रहना से शांति रहती है, संग में रहने से शांति रहती है, दैट सैंगफोर्ड मतलब शांति, और ठीक है। ऑक्सिटी, composer, option number B correct है हमारा, कंपोजर मतलब शांति। टिमुलचुअस या फिर रॉर, ये सब हमारा साउंड्स बहुत ही साउंड से रिलेटेड है, जो कि बहुत ही ज़्यादा होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी के साथ मूव करेंगे।
एट नंबर सवाल, फिर से सिनोनिम बताना है दोस्तों। वर्बस, ठीक है, वर्बॉश। तो वर्ब वर्बोस का मतलब क्या होता है? ब्रीफ, कंसाइज, वर्दी या फिर ट्रैंक्विल, क्या होता है फ्रेंड्स? ठीक है, ऑप्शन नंबर वर्बोस का मतलब पहले जानिए आप लोग, containing too many words. Verbose किसको बोलेंगे? जो कि बहुत सारे वर्ड्स को कंटेन करता हो, रिलेटेड विद वर्बल, ठीक है। ब्रीफ का मतलब होता है ना, हम लोग बोलते हैं ना कि आपको इसका आंसर ब्रीफ में देना है। ब्रीफ मतलब होता है शॉर्ट, लंबा, विस्तार। कंसाइज का मतलब होता है छोटा, वर्डी। तो इसका वर्बस का मीनिंग क्या हो जाएगा? वर्डी, ऑप्शन नंबर सी, शब्दों से रिलेटेड है, ठीक है। और ट्रैंक्विल का मतलब होता है सीरीन या फिर काम डाउन, काम करना, शांति बनाए रखना, सीरीन, ठीक है, ट्रैंक्विल। तो नेक्स्ट सवाल number nine, mark the error. तो कुछ मैंने सेंटेंस एंटोनिम के किए, कुछ मैंने सेंटेंस जो था वो सिनोनिम के किए, और अब हम लोग कुछ सेंटेंस करेंगे एरर के रिलेटेड, ठीक है। Virat Kohli is as good, Virat Kohli is as good if not better than Sachin Tendulkar. कहाँ पे एरर है आप लोग बताएंगे फटाफट, ठीक है। देखिए एरर है आपका कि Virat Kohli is as good as होगा। जब हम लोग किसी दो पर्सन के बीच में कंपेयर करते हैं पॉजिटिव डिग्री में, तो हम लोग एज गुड एज के साथ जाते हैं, ठीक है। तो Virat Kohli is as good as if not better than Sachin Tendulkar, option number B हमारा करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट टेन नंबर सवाल, that book is as interesting as if not better than that one, ठीक है। क्या हो जाएगा इसका? डिग्री ऑफ कंपैरिजन का सवाल, और ये आपका हो जाएगा नो एरर, क्योंकि ये सेंटेंस बिल्कुल करेक्ट है। क्योंकि अभी मैंने बैक में बताया था फ्रेंड्स प्रीवियस क्वेश्चन में कि दैट अभी विराट कोहली के साथ मैंने कंपेयर किया था किसको? सचिन तेंदुलकर का। यहाँ अब मैंने एक बुक की कंपेयर की है इंटरेस्टिंग को लेकर और भी बुक को छोड़कर, ठीक है। The book that book is as interesting as if not better than that one, clear. Next सवाल नंबर इलेवन आपके स्क्रीन पर फटाफट आपको जवाब देना है। We lost a great team, we lost a great team which was superior than us tonight, which was या फिर that was, क्या होगा आपको बताना है, ठीक है। कुछ लोग कर रहे हैं इसका ए, कुछ आंसर डी भी दे रहे हैं और कुछ सी के साथ भी मूव कर रहे हैं, तो लगभग सभी लोग आंसर को दे रहे हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं क्या होगा इसका answer friends. Option number superior अपने साथ टू लेता है, क्योंकि कंपेयर में कुछ ऐसे वर्ड्स हैं डिग्री ऑफ कंपेयर में, कंपैरिजन में, क्योंकि कुछ वर्ड्स के साथ आपको ऑलवेज टू लेगा, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि जो भी वर्ड्स हमारे सुपीरियर होंगे ठीक है, सुपीरियर वो अपने साथ कंपेयर के लिए टू का इस्तेमाल करेगा always. Which is either any sentences we can use the superior to for the comparison, ठीक है। Then we lost to a great team which was superior to us tonight, ठीक है। नेक्स्ट एक्स्ट्रा फैक्ट में आप लोग को मैं कुछ बता दूं कि प्रेपोजिशन हमारा टू है, इज़ यूज्ड विद एडजेक्टिव्स के जैसा इस्तेमाल होता है। Senior, junior, posterior, superior, inferior, anterior, elder, prefer, ठीक है, प्रीफर, उसके बाद आपका हो जाएगा प्रिफरेबल, प्रिफरेबल एट्सेट्रा। ये सारे के साथ हमारा preposition to always text carry करेगा, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट सवाल ट्वेल्व नंबर आपके स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों। My sister is five years junior to me, ठीक है, my sister is five years junior to me, या फिर क्या हो जाएगा इसका नो एरर, क्योंकि ये सेंटेंस हमारा बिल्कुल करेक्ट है। My sister is five year junior to me, क्योंकि जूनियर अपने साथ क्या लेगा, टू लेता है, और ये टू लिया भी है। मेरी जो बहन है, ठीक है, मेरे से पाँच साल की छोटी है। क्लियर, ऑप्शन नंबर थर्टीन आपके स्क्रीन पर ये रहा। The doctor advised him to rest for a few days, few days, little days या फिर आ लिटिल डेज। फ्रेंड्स थोड़े दिन के लिए, तो लिटिल तो यह हमारा होगा नहीं, क्योंकि लिटिल हमारा किससे है, ठीक है, लिक्विड्स के फॉर्म में जो होता है उससे हम लोग इस्तेमाल करते हैं लिक्विड, लिटिल, अ फ्यू या फिर फ्यू। तो यहाँ पे हम लोग को लास्ट प्रीवियस क्लास में मैंने बताया था a few, the few, a few, the few. Few मतलब होता है थोड़ा, अ फ्यू मतलब जो भी थोड़ा था मतलब कि ना के बराबर, और द फ्यू मतलब जो भी थोड़ा था वो भी ख़त्म। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए के साथ हम लोग मूव करेंगे। अ फ्यू डेज मतलब the doctor advise him, doctor ने उसे सलाह दी है कुछ दिनों की रेस्ट के लिए। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, कुछ दिन, a few days. Raghav is the is the best student in our class, मतलब अब यहाँ पे पूरे क्लास के बीच में राघव का कंपेयर कर रहे हैं कि वो सब में से अच्छा है, तो Raghav is the best student, क्योंकि good positive degree, better comparative degree and best superlative degree. तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है हमारा, ठीक है, बेस्ट। क्लियर। नेक्स्ट सवाल फिफ्टीन आपके स्क्रीन पर। The doorbell interrupted, the doorbell interrupted क्या हो जाएगा, माई, अस, मी या mine. Chain of two thoughts, option number A के साथ हम लोग जाएंगे। The door bell interrupted my chain of thoughts, ठीक है, तो ए इज सुटेबल है क्योंकि हमारा the door bell interrupted, interrupted मतलब क्या होता है, परेशान होना। तो जो बाहर में डोर बेल होती है वो परेशानी, मतलब कोई बार बार बजाएगा तो क्या होगा, उससे परेशानी होगी, ठीक है। तो चिन अप थाउट्स, तो माई चिन अप, मेरी चिन अप को थाउट्स की इंटरप्टेड कर रहा है डोर बेल, ठीक है, इसलिए A is correct answer. Next sixteen number सवाल, this writing task, this writing task is कौन सा क्वाइट होगा या मोर इजी होगा और इंटरेस्टिंग, आपको बताना है। ऑप्शन नंबर ए के साथ हम लोग मूव करेंगे, ठीक है। This writing task is quite easy, quite easy मतलब क्या होता है, बहुत ही आसान, एकदम बिल्कुल आसान, क्वाइट इजी एंड इंटरेस्टिंग, बहुत ही आसान है और बहुत ही इंटरेस्टिंग भी है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट हमारा अब कुछ, ठीक है फ्रेंड्स, आइए हम लोग मूव करते हैं और कुछ सेंटेंस आपके स्क्रीन पर, ठीक है, कुछ वर्ड्स सॉरी पैसेज हैं जो कि आपको पढ़ लेना है और इसके बाद हम लोग आंसर देंगे। It was a dark autumn night, मतलब कि बहुत ही, पहले पैसेज को समझिए क्या है। It was a dark autumn night मतलब कि वो बहुत ही डार्क ऑटम नाइट था, ठीक है। And the older, the old banker was walking, एक ओल्ड बैंकर जो थे, बैंकर मतलब जो बैंक में काम करने वाले होते हैं, ओल्ड बूढ़े टाइप के, वो वॉक कर रहे थे, चल रहे थे, टहल रहे थे। And down his study and remembering, तो क्या हो जाएगा, तो वॉकिंग अप या वॉकिंग अवे या वॉकिंग here या फिर वॉकिंग आउट। पहले पूरा को सेंटेंस पढ़िए, उसके बाद फिर मैं बताऊंगा। Remembering fifteen years before he given a party on autumn evening and been many clever, ठीक है, men present, they had interesting conversations, among other things they had talked of capital punishment. तो ऑप्शन नंबर ए के साथ हम लोग जाएंगे क्योंकि वॉकिंग अपने साथ अप लेगा, वॉकिंग अप होता है टहलना, walking up and down, walking up and down मतलब कि इधर उधर टहल रहा था, walking up and down his study and remembering मतलब अपने पढ़ाई करने के दौरान जब हम लोग, जैसे कि हम लोग कुछ याद करते हैं तो आप लोग कभी बुक्स को लेकर वॉकिंग अप और डाउन होते हैं ना, कभी उधर जाते हैं कभी इधर आते हैं और उसको पढ़ते हैं। तो उसी प्रकार से एक, एक ओल्ड बैंकर जो था वो ऑटम सीज़न है, ऑटम नाइट है, ठीक है, रात का समय था, और वो अपने स्टडी को लेकर कुछ याद कर रहा था जो कि अप एंड डाउन हो रहा था, ठीक है। आ, पहले नेक्स्ट ठीक है, तो वो इधर उधर रिमेम्बरिंग कर रहा था, रिमेम्बरिंग how fifteen years before, ठीक है, वो भी क्या दिन थे जब पंद्रह साल पहले, ठीक है, how fifteen years ago, how fifteen years ago, fifteen years before he had given a party, मतलब पंद्रह साल पहले उसने एक पार्टी दी थी और इसी ऑटम इवनिंग था, ठीक है, इसी ऑटम इवनिंग के साथ वो पार्टी दिया था, ठीक है, autumn evening, evening, autumn evening, ठीक है, had been many clever man present there, they had interesting conversations among their, among other things they had talked of capital punishment, ठीक है, capital punish, clear man present, present on, ठीक है, क्या हो जाएगा present, and they had interesting conversation among their, they had talked of capital punishment, ठीक है, ये था आपका कुछ पाराजंबल। नेक्स्ट हमारा फिर से सिनोनिम बताना है आपको कॉर्टियस, ठीक है, कॉर्टियस का सिनोनिम क्या होता है फ्रेंड्स, ठीक है, देखिए कॉर्टियस का मतलब क्या होता है, पोलाइट या फिर मैनरली, और ये जो हमारा सेंटेंस बना है वो कोर्ट रूम में सभी के याद करने का तरीका है, सभी को आ, सभ्य भाषा का ही यूज़ करना होता है। तो पोलाइट का मतलब क्या होता है, विनम विनम्र, रूड का मतलब क्या होता है, बहुत ही रूड, ठीक है, एरोगेंट मतलब हॉटी घमंडी, और सीक्रेट का मतलब होता है पायस पवित्र। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है इसका, ठीक है। नेक्स्ट रिवैम्प, सिनोनिम बताना है आपको इसका रिवैम्प का। तो रिवैम्प का मतलब क्या होता है, अबॉलिश मतलब समाप्त करना, रिनोवेट, इल्यूशन या फिर पैसिफाई। तो क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, रिवैम्प, रिवैम्प का मतलब क्या होता है, रीन्यू, दोबारा से न्यू करना। तो रिनोवेट इसका करेक्ट आंसर है, रिन्यू फिर से। अबॉलिश मतलब समाप्त करना, इल्यूजन मतलब क्या होता है, हेलोसिनेशन, ठीक है, ये आपका किससे रिलेटेड है फ्रेंड्स, भ्रम से रिलेटेड है, ठीक है। पैसिफाई का मतलब क्या होता है, काम, शांति बनाए रखना, पैसिफाई, ठीक है। Next twenty four number question, intricate, intricate का मतलब क्या होता है, सिंपल, कॉम्प्लेक्स, जेंटल या फिर कैजुअल। इंट्रिकेट का मतलब क्या होता है, देखिए सिंपल मतलब आसान, कॉम्प्लेक्स मतलब जटिल, और जेंटल मतलब नेक, और कैजुअल मतलब बहुत ही कैजुअल है, ठीक है। तो इंट्रिकेट का मतलब क्या होता है, जटिल, तो ऑप्शन नंबर एक ठीक है इसका, कॉम्प्लेक्स, ठीक है।
नेक्स्ट सवाल, कॉजिटेट का मतलब क्या होता है? विगोर, अवॉइड, कंटेम्पलेट या फिर टर्मिनेट। क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? कॉजी कॉजिटेट का मतलब क्या होता है? मेडिएट। मेडिएट का मतलब क्या होता है? एकाग्रता करना, ठीक है। तो ये आपका जो सेंटेंस है, गीता को पढ़ने के बाद हर कोई अपने बुरे कर्मों बुरे कर्मों के बारे में चिंता करता है, तो मेडिटेट करता है, ठीक है। मेडिटेशन से बना है मेडिटेट। विगोर का मतलब क्या होता है? एनर्जेटिक, बहुत ही एनर्जेटिक होना। और अवॉइड का मतलब नेग्लेक्ट करना, ठीक है। कंटेम्पलेट का मतलब होता है पॉन्डर, जो कि हमारा रिलेटेड है किससे? कॉजिटेट से। और टर्मिनेट का मतलब होता है समाप्त होना, एंड होना, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है इसका। Next twenty six number, lugubrious, antonym बताना, ल्यूगोब्रियस, ठीक है। ग्ली, ग्लूम, ऑर्डिनरी या फिर कॉनकॉर्ड। ल्यूगोब्रियस का मतलब क्या होता है? सैड, बहुत ही उदास, ठीक है। और एंटोनिम इसका बताना है तो ग्ली मतलब बहुत ही खुश, ठीक है। जब घबरा कर सामने आता है तो सब सैड हो जाते हैं, ठीक है। तो ग्लूमी, तो घबरा कर से याद रखना है आपको सैड। ग्लूमी का मतलब होता है सैड, ठीक है। और ये मेलनकॉली का मतलब भी होता है सैड। ऑर्डिनरी मतलब कॉमन और कॉनकॉर्ड मतलब हारमोनी, ये इसका सिनोनिम है, बाकी सबका वर्ड्स है, ठीक है। Next twenty seven number, antonym बताना है आपको इलोप। इलोप का मतलब क्या होता है? स्कैप, रन, अपीयर या फिर डिसअपियर। अपीयर मतलब प्रकट होना, डिसअपियर मतलब गायब हो जाना, रन मतलब भागना और स्कैप मतलब बच निकलना। तो ऑप्शन नंबर हम लोग सी के साथ जाएंगे, अपीयर मतलब प्रकट होना, ठीक है। इलोप मतलब भी होता है भाग जाना, इसका एंटोनिम था तो भाग जाना मतलब फिर से वापस आना, प्रकट होना। ऑप्शन नंबर सी इसका suitable and the correct answer. Next सवाल ट्वेंटी एट, सोजर्न, स्टे, स्टे मतलब क्या होता है? रुकना, कंटिन्यू, ठीक है। कंटिन्यू मतलब कंटिन्यू करना लगातार, अबाउट मतलब ठीक है, कंक्लूड मतलब कंक्लूड करना, और अबाउट का मतलब क्या होता है? एंड होना। तो सोजर्न क्या है? एक टेम्परे टेम्पोररी स्टे है सोजर्न, मतलब हम लोग कहीं जाते हैं तो हम लोग टेम्पोररी स्टे करते हैं ना फ्रेंड्स, कुछ समय के लिए रुके और फिर वहाँ से चल दिए, ऑलवेज के लिए तो नहीं स्टे हो जाते हैं। और स्टे मतलब रुकना, ठहरना, कंटिन्यू मतलब क्या होता है इसका? कंटिन्यू करना। तो एंटोनिम है इसका, तो अपोजिट क्या हो जाएगा इसका? कंटिन्यू, मतलब आप वहीं पे जाके बैठ जाइए लगातार, एंड। अबाउट मतलब एंड और कंक्लूड मतलब finish. Next twenty nine number question, elf, elf minute, time, hour या फिर ह्यूज। ह्यूज मतलब बहुत बड़ा, हावर मतलब घंटा, टाइम मतलब समय और मिनट मतलब एल्फ का मतलब होता है स्मॉल, तो एल्फ आपका एलिफेंट, एलिफेंट जो कि बहुत ही बड़ा होता है, उसी के छोटे वर्जन है एल्फ यानी छोटा। तो एल्फ का अपोजिट क्या हो जाएगा? Huge. Option number D correct है, ठीक है, एंटोनिम चाहिए था। नेक्स्ट, एन एक्स टू ग्रिंड, इसका एडियम बताना है आपको। एन एक्स टू ग्रिंड का मतलब क्या होता है? To indulge, to evil conspiracies, to catch a fish and disturb water, disturb water, to make a personal profit out of situation, to aggravate the situation. Option number हम लोग सी के साथ जाएंगे, to make a personal profit out of a situation, ठीक है, मतलब पर्सनल प्रॉफिट होना किसी भी सिचुएशन में, तो एन एक्स टू ग्रिंड होता है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल क्या है? The a fool's paradise, a fool's paradise का मतलब, ठीक है, क्या हो जाएगा दोस्तों? To live in the past, to have happy dreams, to live in illusion या फिर paradise of idiots. Option number हम लोग का सी करेक्ट है, to live in illusions. To build castle in air मतलब क्या होता है? सम मीन, सेम मीन, ठीक है, and to fool's paradise, to live in illusions. Option number C is correct. Next, down to the mouth, down in the mouth मतलब क्या होता है? Very weak, unable to speak, very depressed या फिर very confused. Option number C correct है इसका, वेरी डिप्रेस्ड, बहुत ही डिप्रेस्ड में होना, ठीक है। नेक्स्ट, सम मीनिंग आप लोग देख लेते हैं। Pull along fish, pull along fish, hands to mouth, try to the best या फिर to have enough to eat. Next, error, grammatical error बताना है आपको। He is more smarter than his brother though he does not earn much money. More smarter, देखिए यहाँ पे दो दो मोर तो खुद में लगता है कंपैरेटिव के लिए, ठीक है, तो यहाँ पे मोर नहीं होगा, he is smarter than his brother होगा फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर किसके साथ? बी के साथ, क्लियर है, ही इज मोर स्मार्टर होगा। Next, oh my god, we has finished our lunch half an hour ago. We has मतलब आधा घंटा पहले मैंने अपने लंच को क्या किया, ख़त्म किया। तो we has finished, no, we finished, option number A correct है, ठीक है।
Next thirty five number question और आज का लास्ट सवाल है फ्रेंड्स, ठीक है। क्या कह रहा है आप लोग ध्यान देंगे। He has been working off and on for several years on his on this theory, ठीक है। तो ये आपका सेंटेंस जो है वो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में है और हैज़ बीन वर्किंग भी सही है और यहाँ पर फॉर सेवरल ईयर्स कुछ सालों के लिए ये भी सही है। तो कहीं ना कहीं इसका सेंटेंस है no improvement, option number D is correct. तो फ्रेंड्स वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका वेरी वेरी थैंक यू, ठीक है, बहुत ही धन्यवाद है आपका। और इसी तरीके से आप लोग वीडियो पर बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नोटिफिकेशन आपके फ़ोन तक पहुंचे। तो मिलते हैं हम लोग फिर कल की क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day, ठीक है। आपका दिन मंगलमय हो एंड राधे राधे दोस्तों।